ये रिष्टा क्या कहलाता है में होगी अभीरा और अर्मान की शादी लेकिन उससे पहले अर्मान देखेगा रूही की साइकोटिक साइड अर्मान और अभीरा की शादी से पहले रूही जैसे तैसे अर्मान को एक जगा पर ले जाएगी और वहाँ पर दुलन के जोड़े में खड़ी होगी और ये देखकर अर्मान हैरान रह जाएगा अभी तक अर्मान को रेलाइस नहीं हुआ था इस बात का कि रूही किस हद तक जा सकती है और आज पहली बार वो यही देखेगा कि रूही कितनी जादा पागल हो चुकी है रूही को वो बिलकुल भी भाव नहीं देगा रूही उससे प्यार की बाते करेगी उसे काफी अंबारस फील करवाएगी लेकिन अर्मान रूही को छोड़ कर अपनी अभीरा के पास चला जाएगा दूसरी तरफ अभीरा मंडप में अर्मान का वेट करेगी हर कोई उसे बोलेगा कि अर्मान नहीं आएगा फूफा सा उसे बोलेगे कि अर्मान उससे शादी नहीं करना चाहता लेकिन अभीरा अर्मान के उपर अपना विश्वास बनाए रखेगी और end moment तक अर्मान का इंतजार करेगी और अर्मान भी अभीरा को डिसपॉइंट नहीं करेगा अर्मान आएगा फुल स्टाइल के साथ, फुल स्वैक के साथ और यहाँ पर अभीरा को प्रोपोस करेगा अपनी घुटनों पर जाकर जिसके बाद दोनों के बीच में एक romantic eye lock moment देखने को मिलेगा बहुत ही जादा खुबसूरत होने वाली अर्मान अभीरा की शादी जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं जो रोहित के किरदार को प्ले करने वाले actor रोमित राज ने शेयर की है कितना grand wedding मंदफ लगाया गया है अभीरा और अर्मान के लिए इतनी खुबसूरत decorations हैं आज की episode में भी देखने को मिला कि कैसे almost पूरा परिवार ready हो चुका है अभीरा अर्मान की शादी के लिए except विद्या लेकिन ये भी देखने को मिला कि in future दादी साथ जरूर अभीमान को support करती नजर आएंगी social media पर बहुत से hashtags friend हुए अभीमान की शादी, अर्मान संग अभीरा whole fandom is excited for this wedding और fans को छोटी-छोटी glimpses मिल ही रही है inside ही जहां पर कुछ videos, कुछ photos देखने को मिल रही है जहां अभीरा और अर्मान एक दूसरे के साथ इसी मंड़प में खड़े हुए है रूही की लाग कोशिशों के बाद भी ये शादी तो होकर ही रहेगी latest episode पर fans के reactions आए एक यूजर ने कहा अभीरा इन हर माइका feels so good also see सूरेखा getting emotional without knowing she is their घर की बच्ची only एक और यूजर ने कहा फूफू is a secret अभीमान शिपर cutest scene of the day जहां देखने को मिलता है कि कैसे chorus gang चाहता है और मनीशा चाची सा चाहती है कि फूफा सा थोड़े नराज हो जाए सारी रस में पूरी हो जाएगी एक और यूजर ने कहा रोहित पुरोहित is the most handsome male lead of रिष्टा अर्मान कोडार is a well written male lead character of रिष्टा, agree or die एक और यूजर ने कहा सूरेखा is on another level अभीरा's vibe changed her so much she will love अभीरा after knowing the truth हुआ हुआ हुआ